अप्रेंट्स कैसी हो आप सब आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है यूटू कोमल किचन में आज मैं आपको लेस्टन की चिटनी बनाना बताऊंगे इस लेस्टन की चिटनी को आप प्रांथा रोटी पूरी या बड़ा पाव सेंडविच सबी के साथ आप यूज कर सकते हो और इसको फ्रीज में रखे इसका स्टोर भी कर सकते हो यह खराब नहीं होती और मार्केट से अगर घर में बनाऊंगे तो बहुती अच्छी बनेगी तो चलिए हम शुरू करते हैं इसमें हमें क्या-क्या चाहिए तो यह देखिए इसमें बिल्कुल टाइम नहीं लगता त यह द़िया है मैंने यह अइल यह करने के लिए यह जीरा और यह नमक नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हो तो अभी हम मि'REच को मिक्षी की जार में हम पीछ लेते हैं तो यह मिने मिक्षी का जार लिए इसमें हम यह मिर्च डाल देंगे अगर आपको तिखा पसंद नहीं है तो आप बीज इसके निकाल सकते हो मैंने नहीं निकाले हैं और ये लेस्टन के कलिया डाल दी है मैंने इसमें लेस्टन बहुत ही जादा चाहिए अच्छा लगता है अगर जादा डालोगे तो और ये धही लिया है आप एक बार इसी तरह बनाके ट्राइज जरूर करना और नमक आप अपने इसाब से डाल सकते हो अभी हम इसको डखके थोड़ा इसका पेश्ट बना लेंगे दर दरा फिर उसके बाद थोड़ा सा पानी डाल के करेंगे तो ये देखिए हमारा दर दरा पेश्ट बन गया है अभी हम इसमें थोड़ा पीछ लेंगे और फ्रेंट इसमें बिल्कुल टाइम नहीं लगता है ये पांच मिन्ट में चिटन बनके रेडी होती है तो देखिए हमने अच्छे से पीछ लिया है और आप इसको ऐसे एक अच्छी भी खा सकते हो बहुत अच्छी लगती है प्रांथा पूरी किसी के भी साथ और इसको मैं एक बार आपको फ्राई कंड दिखा देती हूं आप तो एदेखिए करेंगे तो फ्राई करने के लिए हम एक पैन लेंगे आप दूका लेंगे अच्छे से इसको मिक्स कर लिए थोड़ा पानी डाला एक इसमें और अब हम यहां लिए हैं धोड़ा डाल देंगे अभी ब्राउन होने तक जीरे को पकाएंगे तो यह थोड़ा चम्मच से इसको मिक्स कर देते हैं तो यह देखिए अभी ब्राउन हो गया है जीरा तो इसमें जो हमने मिर्च का पेश्ट बनाया था वह डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे यह देखिए ओयल में डालते ही लैस्टोन के बहुती अच्छी खुसुआ और यह पूरे घर में फैल गई है और बहुती अच्छी बनके रेडी होती है बहुती इसका टेस्ट अच्छा होता है तो आप एक बार ट्राइ जरूर करना और इसमें बिल्कुल टाइम नहीं लगता है बिल्कुल अलग से कोई मसाला भी नहीं लगता कुछ भी मसाला नहीं लगता इसमें इसमें थोड़ा सा पानी लेकि इसमें डाल लिया है और इसको थोड़ा मिक्स कर देंगे आप देख रहे होंगे देखें हम ऐसे थोड़ा मिक्स कर देंगे और इस टाइम मैंने गेस को फूल कर रखा है कम नहीं किया है और अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसमें थोड़ा पानी ओर डाल देंगे ताकि इस पक जाए तो मिक्स करके हम थोड़ा पानी डालतें इच में तो यह देखिए मैं थोड़ा पानी ओर डाल देती उच में और इसको अच्छे सी हम पका लेंगे तो अच्छे से पकाएंगे तो बहुत या अच्छी हुष्पव आएगे, अभी से बहुत अच्छी कुस्पव आ रही है, तो यह लेस्ऊन की चिटणी आप एक बार. बनाके जुरू ट्राइब करना बहुत ही अच्छी बनती है तो यह देखिए लसुन की चिटनी बनकी एकदम रेडी हो चुकिए दो मिन्ट हमने पकाई है गेश पर तब ही मैं गेश को बंद कर देती हूं और आपको एक बरतन में निकाल के दिखाती हूं तो यह देखिए फ्रेंट्स बहुत ही अच्छी चिटनी बनकी रेडी हो गई है और प्लीज फ्रेंट्स अगर मेरे चैनल का आपने सिस्क्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सिस्क्राइब लाइक शेयर जरूर कर लेना और लास्ट तक वीडियो देखने के लिए आ